साच शिकाल दोस्तों आज दी इस वीडियो विच जिली वेल तुसी देख रहे हो इस वेल दे बारे असी गलबात करांगे इस वेल नूँ मराथी देविच संक्रांत वेल बैंगलोर वेचे नूँ गोल्डन शावर दे नाम नाल जाने जान दे इस तो इलावा इस दे हो और भ पहला हो दे नूँ असी नच्री तो ले आके जमीन दे विच जा गमले दे विच लगा सकते हैं दूसरा है इस वेल नूँ कटिंग दे द्वारा वी उगाया जा सकते हैं आते तीजा तरीका इस नूँ अगाउन दा हैं बीज दे द्वारा सो हर एक फुल जा कली दे पिछे बीज हुंदा है जिसनों इस वेल नूँ उगाया जा सकते हैं पर ए थोड़ा समा मंगदा है जिसले ही वेल उगन विच टाइम लगेगा सो मैं नर्सरी तो ए वेल ऐसे तरह ही ग्रोव किती होई लेके आंदी है ते एन वसी पॉर्ट दे विच लगा मांगे सो में गल एकि इस वेल नूँ लगाने दे लेही ज्यादा वधी है जिनों सिद्धा तरती दे विच लगाया जावे यह ज्यादा ग्रोव कर दी है क्योंकि फिर दो साल दे विच भी दास फीट तो उपर चली जान दी है जे कर इसे नूँ पॉर्ट दे विच लगाने आ तक बाद से बाद तो बाद 15 तो भी फिट उच्छी जा सकती है ते जो के तरतीने विच ज्यादा वदिया उग दिया पर जैसे नो पॉट चे लगांदे ले पहला जड़ा नीचे होल है उन्हों सी थोड़ा जा उदे उपर कुछ रख दें कवर कर दें तांके एदे विच मिट्टी नाफ से और पाणी अरावनाल निकल सकें गमले विच पॉट्दे नो गांदे लेगी किसे वी तरह दी मिट्टी जड़ी एदे ली चल सकती है ते जेकर कले मिट्टी है तो दे विच जिपसम नो एड़ कीता जावेता ज़ादा वदिया है पर जड़ी मिट्टी आसी यूज कर रहे हैं एदे विच मैं हुन जादा एड़ किता है 40 परसंट तक खाद सी एड़ कर सकते हैं ते एदे विच गोबर खाद कंपोस्ट खाद ते कोकोपीट में एड़ कर रहे हैं तो इना चीजा नो मिला के फिर असी ये प्लांट जड़ा दे विच ग्रो करांगे ते बाकी गाल ले इ इनने तो ए फ्लावरिंग करनी शुरू कर देंदा है और फुल विंटर जड़िया दी फ्लावरिंग हुन दिया है मतलब चार तो पांज मीने तक पौदा जड़ाया है वेल फुल फ्लावरिंग कर दिया है बठी है कि पूरा साल एदे पत्ते जड़िया बिल्कुल हरे पर ऐस तरह नहीं है कि जे फुल खत्म होगे ता पत्ते भी जड़िया दे चड़ जानगे वेल नूँ उगार तो बात जुरूरी है इदे पाणी दा तिया आन रखना जेकर पौट च उगारे है और वेल छोटी है साड़ी ता मिटी सुकन तक पाणी जड़ाया है नोसी पाद इदी मिटी सुकी नहीं राण देनी नहीं था ए प्लावेल जड़िया उखराब हो सकती है पर जदो एक वार ए ग्रो कर जन दिया जवे तरतीच लगी होगे जदो थोड़ी ग्रो कर गई वड़ी होगे फिर इस नूँ पावे पाणी पाईए जाना ता आव यहने फ्लावर सब्सक्राइब जड़ी है इसलिए इनों किसे दिवार देनाल भी चड़ा सकते हैं जारसी बनके किसी भी तरह अंदा इनों सहारा देहें ता ए ज्यादा ग्रो करेंगी इस तो बादेगा लियां कि एंदी डारेक्शन जड़िया फ्लावरिंग उस साइड नों होईगी जिस प्रूनिंग दी ता एनों साल विच दो वार इदी प्रूनिंग किती जानी चाहिए प्रूनिंग मींस के एनों इदी कांट शांट जड़िया होनी चाहिए जिवें पहली वार हुंदाया गर्मी दी शुरू दे विच एदी एक वार प्रूनिंग हो जानी चाहिए अथे लडिया देविछ लग देया और जिनना सी एननु स्टार्टिंग तो प्रून करते जावांगे उन्हीं एज़ादा फैलेगी और उन्हीं मिक्स कर देया बट मैं इस वार इननु ऐसे तरह ही मिक्स कर रही है और जो तो सी पाणी पाँगे था ए अपने आप ही गिली होके मिट्टी नु मुश्च चड़ा ओ दे देवेगी सो गमले विच मिट्टी पान तो बाद हून असी यह दे विच लगाने है फ्लेम वाइन दा प्लांट मिट्टी साधी बिलकुल सौफ्ट और पूरपूरी है और एदले मिट्टी हाड नहीं होनी चाहिए इसलिए दे विच खाद ते कोपीट मिक्स किती गई है ते एनू कि अपर नू थोड़ा जाए दबा देना है नीचे नू ते एद विच पानी जड़ाया ओ छिड़क देना है ते तांके नू नाल ही ताजा पानी मिल जावें इस प्लांट दी के अरे इस तरह करनी के नू लगान तो बाद थोड़ा चे रिशामे रखांगे एक दो दिन क्योंके एक जगा तो दूसरी जगा ते जो तो प्लांट ले आन्दा जन्द है ता ओ थोड़ा मुर्जा भी जन्द है इस करके इस प्लांट नो मैं हूर नू जन्याँ जयजे तक सब्सक्राइब न्यूंक इता था सब्सक्राइब भी कर देओ ते कमेंट करके अपने व्यू शेर करें ते जदो ओए फ्लावरिंग करेगी व्यल ग्रो करेगी ता ओव वीडियो भी में थोड़नाल जल्दी ही शेर करांगी मेलते हैं एगली वीड चुछ चुछ